फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अब हम डिस्कस करेंगे मॉड्यूल्स। मॉड्यूल्स क्या होते हैं Python में? देखिए मॉड्यूल होते हैं हमारे, हम समझ सकते हैं जैसे कि कोड लाइब्रेरी, ठीक है, कोड लाइब्रेरी है जो किसी दूसरे ने के द्वारा रिटर्न की गई है, लिखी गई है और हम उसे यूज कर रहे हैं। जैसे कि कैलकुलेटर का एग्जाम्पल लेते हैं। कैलकुलेटर में काफी फंक्शन होते हैं, हम ऐड कर सकते हैं, सब्सक्रिप्ट, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम अगर कैलकुलेटर की एक मॉड्यूल बनाएं तो हमें एक फोल्डर बनाना पड़ेगा, उसके अंदर कुछ फाइल रखनी पड़ेंगी और कुछ फंक्शन लिखने पड़ेंगे। फिर उन फंक्शंस को हम अपने प्रोजेक्ट में यूज करें और यूज करके हम ऐड, मल्टीप्लाई, सब्ट्रैक्ट ये सब कर सकते हैं। तो ये जो मॉड्यूल है, एक फोल्डर कैलकुलेटर का बनाना और सब कुछ बनाना, ये टाइम कंज्यूमिंग होगा, इसमें टाइम लगेगा, ठीक है, और हमारे एफर्ट भी काफी लगेंगे। तो इसी तरह के कुछ मॉड्यूल्स हमारे जो है जब हम Python को इंस्टॉल करते हैं उसके साथ में मिलते हैं, कुछ हमें क्या है इंस्टॉल करने पड़ते हैं कि वो एक्सटर्नल मॉड्यूल्स होते हैं, वो इंस्टॉल करने पड़ते हैं। तो उससे हमारा क्या होता है, सेव टाइम होता है, एफर्ट हमारा सेव होता है, क्योंकि हमें बने बनाए मॉड्यूल्स मिल रहे हैं, ठीक है। जो मॉड्यूल्स Python में हमने इंस्टॉल किया उसके साथ में हमें मिलते हैं, उन्हें कहते हैं हम बिल्ट इन मॉड्यूल्स, और जो हमें बाद में इंस्टॉल करने पड़ते हैं उन्हें कहते हैं एक्सटर्नल मॉड्यूल्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको मॉड्यूल दिखाता हूँ, इसमें डिफरेंस। मैं यहाँ पे जाके यहाँ पे जाता हूँ, टाइप करता हूँ Python, Python की रैपल हमें खोलनी पड़ेगी। यहाँ पे मैं यहाँ पे जाता हूँ, ओपन किया मैंने। रैपल होता है रीड, इवेल्युएट, प्रिंट, लूप, ठीक है। बार बार हम इस रैपल में भी Python का कोड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, मैंने किया, अगर किसी भी मॉड्यूल को हमें अपनी फाइल में यूज करना है तो उसके लिए इंपोर्ट का यूज किया जाता है। इंपोर्ट, अगर अभी समझ में नहीं आ रहा तो आगे समझ में आ जाएगा। इंपोर्ट ये एक पांडा एक मॉड्यूल है, ये हमारा मॉड्यूल है, ये हमारा किसका मॉड्यूल है, डेटा साइंस के लिए, ठीक है। सीएसवी हम रीड करते हैं इससे, जैसे कि एक समझिए कि सीएसवी है, हमें रीड करनी है और एक सीएसवी क्रिएट करनी है, इस तरह के ऑपरेशन भी हम इससे पांडा से कर सकते हैं। जैसे मैंने एंटर किया तो यहाँ पे क्या आ रहा है देखिए, मॉड्यूल नॉट फाउंड एरर, तो ये नो मॉड्यूल नेम्ड, ये मॉड्यूल नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो मॉड्यूल है हमारा Python के साथ हमें नहीं मिल रहा है, तो ये हमारा एक्सटर्नल मॉड्यूल है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे करता हूं इंपोर्ट हैज लिब, एक मॉड्यूल होता है इंपोर्ट हैज लिब, तो देखिए इसके बाद कोई एरर नहीं आई, तो हैज लिब हमारा इंटरनल मॉड्यूल है, ठीक है। तो जो हमारे मॉड्यूल्स जैसे इंपोर्ट पांडा, इस तरह के मॉड्यूल्स अगर हमें नहीं मिल रहे हैं तो हमें उन्हें इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो उन्हें हम इंस्टॉल कैसे करेंगे अब उसे देख लेते हैं।
यहाँ पे जाएँगे हम, हमारे पास होता है PIP, ठीक है। PIP होता है पैकेज मैनेजर, जितने भी पैकेज मॉड्यूल मैनेजर या पैकेज मैनेजर, जितने भी पैकेज हम इंस्टॉल करते हैं उन सब के लिए हम PIP, हमें एक टूल है जो यूज करना पड़ता है, जब भी हम Python इंस्टॉल करेंगे उसके साथ ही मिलेगा, ठीक है। PIP इंस्टॉल और यहाँ पे हम देंगे पांडास, इस तरह से PIP इंस्टॉल पांडास, तो ये हमारा पांडास को इंस्टॉल कर देगा। और उसके बाद अगर हम करेंगे इंपोर्ट पांडास, ठीक है, इंपोर्ट पांडास देखिए इंस्टॉल कर रहा है, रिक्वायर ऑलरेडी सेटिस्फाइड, ये, ये इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जब फाइल में भी हम इसी तरह से इंपोर्ट करते हैं, अगर हमें यूज करना होगा इंपोर्ट पांडास, इंपोर्ट पांडास, पांडास हो गया, और यहाँ पे इंपोर्ट हैजलिब, ठीक है, इस तरह से हम इंपोर्ट करते हैं। और जब इसके फंक्शन या कुछ यूज करते हैं, जैसे कोई पीडी, कोई शॉर्ट नेम हमने इसमें दे दिया, और हमें इसके फंक्शंस जैसे कि हमें कोई सीएसवी रीड करनी है, ठीक है, इसका जो फंक्शन होता है pd dot read CSV, ये रहा रीड सीएसवी, देखिए आ गया फंक्शन, और यहाँ पे सीएसवी का नाम दे देंगे X Y Z dot C S V, ठीक है। तो ये रीड करके हमें दे देगा। हम यहाँ पे किसी भी वेरिएबल में यहाँ पे सीएसवी आउटपुट इस तरह से करके इसको प्रिंट करा लेंगे। अभी मेरे पास सीएसवी नहीं है, मैं सिर्फ बता रहा हूं आपको, ठीक है। अब देखिए ये जो पांडा लाइब्रेरी है, यहाँ पे जो मॉड्यूल है हमारा पांडा, ये अगर हम अपने से क्रिएट करते, अपने से हम इस, इसको बनाते लाइब्रेरी को, इस मॉड्यूल को, तो कितना टाइम लगता है। जितने भी सीएसवी रीड करना, सीएसवी राइट करना, मॉडिफाई करना, और भी बहुत सारे ऑपरेशन ये करता है पांडास, तो उसके लिए मेरे ख्याल से हमें हो सकता है सिक्स मंथ लग जाते, उसके बाद हम यूज करते, तो हमारा सिक्स मंथ का एफर्ट और टाइम बच गया इससे यूज करने से, ठीक है। तो इस तरह देखिए इंस्टॉल हो गया है यहाँ पे। तो मेरा बेसिकली ये, ये दिखाने का मतलब है, हम इस तरह से मॉड्यूल जो है यहाँ पर जो भी हमारा मॉड्यूल होगा इंपोर्ट करेंगे। ये कोई इसका एलियासिस ले लिया, मतलब एक शॉर्ट में नेम ले लिया हमने, और इससे इस तरह से इसके फंक्शंस हम परफॉर्म करके यूज कर सकते हैं। तो मॉड्यूल आपको समझ में आया कि मॉड्यूल क्या होता है, फिर PIP क्या होता है। PIP पैकेज मैनेजर होता है जो हम मॉड्यूल को इंस्टॉल करते हैं, जो भी एक्सटर्नल मॉड्यूल्स होते हैं उनको हम इंस्टॉल करते हैं, इंटरनल को इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और I hope आपको मॉड्यूल समझ में आ गया होगा। अगर मॉड्यूल समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for Watch.